तो गाईस इस वीडियो में आज भी मंडे नाइट रो में रोमनेक्स पॉलेमन और थियोरी के फुल प्रोमो सेग्मेंट को हिंदी में कवर अप करने वाला हूं ट्रावल जी मैं अब और कुछ नहीं बोलने वाला यह बोलकर रोमन माईग पॉल हमन को पकड़ा देते हैं और फिर पॉल हमन काफी कुछ बोलते हैं रोमन और ब्रॉक के समर्स्लैम मैच के बारे में लेकिन इसी बीज माइटी वी कॉंट्रेक्ट विनर थ्योरी की एंट्री ह काते है कि मेरे लिए एक चीज काभी फनी है कि बलर लाइन बस ब्रॉक के बारे में ही बात करते हैं समर्स्लैम मैच को लेकर लेकिन यह एक बहुत ही इंपोर्टेंट डिटल भूल रहे हैं उस मैच की और वह हुमन देखना समर्स्लैम में मैं अपनी यूज चेंपिन से भी वापस नहीं जीतूंगा बोवी लेशनी से इसके अलावा भी मैं इस तरह चलते हुए रिंग में आऊंगा रोमन और ब्रॉक के मैच के दौरान और कैजिन करूंगा मेरे एमाई टीवी कॉंट्रैक्ट मुझे फर्क नहीं परता है कि ब्रॉक हो या फिर रोमन क्यूंकि मैं बनूंगा न्यू अंडिश्ट पे डबलो डबलो ई उनिवर्सल चेंपियन तभी रोमन कहते हैं कि क्या तुम वही रुकने वाले हो तुम मेरे अरिना में आये हो तो कम से कम रिंग में आकर अपने ट्रावल चिप को एननॉलेश तो करो चलो आ जाओ डरो मत लेकिन तभी ठ पाइट ट्रावल चिप फिर रोमन कहते हैं मैं तुम्हें अफ्रिशेट करता हो जो तुम इस ब्रीपकेश से करना चाते हो लेकिन सही बताओ अब कोई कुलू बचा ही नहीं तुम्हारे पास जिससे तुम इस ब्रीपकेश को आयूज कर सको और एक फैक्ट की बात बताओ तुम्हें एक समाजदार इंसान के सुझाव की जरूरत है चलो वह समाजदार इंसान आज रात के लिए मैं बन जाता हूँ देखो मैं इस पूरी सिच्वेशन का एनेलेसिस करके तुम्हें बता रहा हूँ कि तुम्हारा डैडी अब यहाँ पर नहीं है और अब यह रिंग मेरी है सभी कराउड इस बात को लेकर थूरी को काफी चिडाने लगते हैं और फिर रोमन काते हैं कि तुम सही सुन रहे हो तुम्हारे डैडी अब चले गए हैं और अब सबको पता है कि ट्रावल की भी तुम्हारा डैडी है क्योंकि ध्यान से देखो सिच्वेशन को अब मैं ही चला रहा हूँ और इस गार्डेन को भी ऐसा बोलकर रोमन थूरी के कंधे पर हाथ रखकर वहाँ से चले जाते हैं और फिर तो आप सबको पता ही है कि आगे क्या हुआ तो इस तरह आज हमें रोमन पॉल हमन और थूरी के फूल प्रोमो सेगमेंट देखने को मिला इसके साथ दोस्तों हमारे आज वाली वीडियो यही तक है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में